हालो फ्रेंट्स आज मैं आया वाथ हजमेर की तरफ और रोड बे मैंने दिखा यह चीज जिसको हम बोलते हैं PMV प्रोटेक्टेड मॉबिलिटी विकल और यह प्रोडक्ट इसके बारे मैं कुछ चीज़े जानता था कुछ चीज़े मैं रीसर्च अभी की है और तो सुचा क्यों आपके साथ शेयर कर दीज़े तो यह DRDO और टाटा जो जिसको हम बोलेंगे यहाँ वे TASL फूल फूर्म बता हुआ है तो यह पहली बार हुआ है कि फ़स्टाइम कॉमर्शल सेल हुए एक प्राइवेट सेक्टर और DRDO के अंदर की प्राइवेट सेक्टर हैं पर टाटा हो गया आज से पहले DRDO खुद का अलगी बनाता था यह पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई दूसरे सेक्टर भी जो ह को एड़ कर देता हूं उनमें है कि यह बनने तो बहुत पहले वाला था अभी इसकी हाल टेस्टिंग स्टार्ट हुई है अप्रेल 2022 के अंदर मतलब कुछ पहले अप्रेल 2022 के अंदर हेंडोगर किया गया है डियाइडियो को यह चीफ आफ मिलिटरी को मुझे दंग से आदनी नाम उनका पर चीफ जो भी उनका होता है उनको हैं टाटा की तरफ से जहां के लिए यह चीज़ बनी है टेस्टिंग परपस के लिए सेकेंड जो लॉट आ टेस्टिंग नी बंद चुगा प्रपर बट टेस्टिंग हो रही फिर भी क्या है क्या नहीं है इसके उपर फॉल टाइम सपोर्ट रहेगा 24-7 टाइम 24-7 सपोर्ट रहेगा मेंटेन करने के लिए जितनी भी डिप्लोइमेंट लोकीशन दोगी मतलब अगर यह लदाक में ड जो बात चीत हुए उसके अब फीचर की बात करते हैं फीचर में सबसे पहले चीज़ आता हूं को में 8x8 आर्मर्ड प्लैट्फॉर्म पर बनाए गए हैं इनका ट्रांस्मिशन मैन्वल नहीं है आटमेटी ट्रांस्मिशन है तो मतलब चलाने वाले की मौज है सेकेंड ऑन बोर्ड थर्मल साइटिंग अपने को मिल जाती है इसके अपको अलग से नहीं है इसके पहले से प्रिंस सॉल्ड है थर्मल साइट्स फिर है एक्स्टरनल एड़ाउन आर्मर प्रोटेक्शन पैनल डवलट बाई DRDO तो भी अपने को मिहां पर मिल जाते हैं इसके प्लस लोग तो होगे इनके पास 30-30 का वजन होगा प्लस एक ड्राइवर और ग्यारा लोगों की जिखह होगी इसके अंदर इसके बाद में प्रोटेक्शन की क्या चीज है तो इसका आपको मैं नाम में ही चुपावाई इसका मतलब क्या चीज है इन्फेंट्री प्रोटेक कि इसके अंदर बैठें यह तरीके से अगर आपन बात करता है कर वहर होती है तो इस सबसे फस्ट चलने वाले जो वीकल होगे उनमें उनमें से यह होगा अब बात करते हैं कि कौन कोन सी चीजों से बच सकता है तो ग्रेनेड से बच जाएगा माइन ब्लास से बचा लेगा ब्लास्टिक प्रोटेक्शन मिलती है इसके अंदर अपने को इसकी मैक्सिम स्पीड रहेगी 90 किलोमेटर आर तो मैं सोच था इसकी स्पीड बड़ी 30-40 के नियर रहेगी बड़ा सानी 90 किलोमेटर आर बटी रोड पे रहेगी अगर आपन बात करते हैं टेरेंस के उपड़ डेजर्ट के अंदर या फिर बात करते हैं जो टेरेंस मतलब ना हाई एल्टिट्व रहेगी तो फॉर्टी किलोमेटर पर आर की मैक्सिम स्पीड रहेगी वर्किंग टेंपरेश्य कितने तेंपरेश्य में काम कर पाएगा तो मैनस 15 डिग्री मैनस 15 डिग्री से 40 डिग्री स कि इसका वर्किंग टेंपरेश्य रहेगा और आम से काम कर सकते होतने में बहुत इजिली का रहेगा कोई इश्यू नहीं आएगा इसको तो यह मैनस 15 डिग्री है आई हाई एल्टिट्यूड एरियास के लिए एक चोटी सीज़गा और कि बना किसकी जगह के लिए है तो एक मांटेंज के इंदर मांटेंट के लिए में अपना बाकिस्टान से जुड़ है और प्लेंस के लिए तो मतलब तीनों मल्टी पर्पस है पाड़ों में चलाओ डेजर्ट में चलाओ मतलब आफ रोडिंग करो बढ़िया इनसे और प्लेंज में चलाओ सब में क्यों कोई दिक्कत नहीं है कि अब बात करते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन से वेपन्स लग जाएंगे जो जिनकी पूर डिटे अब इसके अंदर पोर्ट दिया हुए शीज का और जो पबजी खेलते हैं वह लमजी जो होगी वह 7.62 mm वाली इसके अंदर 11 फायरिंग पोर्ट में लेंगे मतलब फायरिंग करने के लिए अंदर से अगर आप फायर करना हो तो जिनमें से एक तो रियर में होगा और बाकी पानी के अंदर से निकल जाएगा बिना किसी special preparation के मतलब अगर 1000 mm तक का पानी इसको दिखता है तो उसमें से एजिल निकल जाएगा कोई special preparation नहीं अपने को यह चीज के लिए तो यह भी बहुत गजब चीज है मतलब इसके feature तो एक ही नंबर लगे मुझे जो कि मैं पूरे प हैं वह मिशलीन के लगे हैं आप मुझे बतानी सारे लॉट्स के अंदर मिशलीन के आएंगी या नियाएंगी क्योंकि गाड़ी में तरस होता नहीं है वाट इन में होगा जहांता है कि इन्हें अच्छे ही दिये जाएंगे क्योंकि वहाई वो डियार डियों से आप खेल न अपने यह प्रेशर पंप्स अपने को देख खरीते हैं अपन गाड़ी के लिए उसमें मैक्सिम लिमिट होती हो भी 120 है 100 तक होती है तो यह था वीडियो जिसकी छोटी मोड़ी जानकारी मुझे पता थी मैंने आपको शेयर कर दिये और कैसा लागा वीडियो को जरूर बता इन चीज़ों के अंदर पहले अलएड़ी टर्टा ने वाची जबनाई थी फर्स्टाइम हो रहा है कि कॉमर्शिल सेल हुए प्राइवट सेक्टर के बीच में डिया डियों के बीच में इतने बड़े प्रोजेक्ट पे वह भी तो शेयर किजे अपने दोस्तों साथ में भी और सब्सक्राइब कीजे मारे चैनल को थेंक्यू